श्री गनेशाय नमहा, ये राशी फल चंद्राराशी पर आधारित है चंद्रमा मन के कारक है, हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते हैं वो चंद्रमा की स्थिति ले कर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छाया बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तों इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में 11 भाव में है जी हाँ 11 भाव यानि लाबस्तान लाबस्तान में चंद्रमा के होने से आप के लिए ये दिन काफी बढ़िया रहने वाला है आपको ये दिन लाब ज़रूर दिलाएगा इस समय में आपकी हर इच्छा हर मनो कामना पूरी हो सकती है इस दिन सुबह से ही आप उत्साह और जोस से भरपूर रहोगे पेंडिंग कामों को इस वक्त आप पूरा कर सकते है इस दिन आपका मन पसंद रहेगा टेंशन फ्री रहोगे पॉजिटिव सोच के साथ दिन की शुरुवात करोगे इस दिन आपको कोई ऐसी खुशी भी प्राप्त हो सकती है जिसके बारे में आपने सोचा तक नहीं इस समय में आपको पारिवारिक सुक मिलेगा परिवार में भी कोई बड़ी खुशी आ सकती है यह समय निवेश करने के लिए कापी उत्तम है इस समय में निवेश करने से आपको चार गुनातक फल प्राप्त हो सकता है इस समय में आपकी इंकम में बड़ोत्री हो सकती है आपको इस समय में धनलाब भी हो सकता है अगर आप बिजनेस करते है और वो अगर पार्टनरशिप में है तो बिजनेस पार्टनरशिप में आपको अच्छा लाब इस समय में मिल सकता है इस समय में आपकी मैरिड लाइफ मदूर रहेगी घर परिवार में प्यार और शांती का माहोल रहेगा परिवार के साथ घूमने फिरने के लिए खुशिया मनाने के लिए काफी अच्छा समय है आपके पार्टनर से और परिवार से इस समय में आपको पूरा सहयोग मिलेगा ये समय यात्राए करने के लिए भी बेहतरीन रहेगा यात्राओं से आपको लाब हो सकता है बिजनेस के लिए अगर आप यात्रा करते है या फिर आपके प्रोफिशन के लिए यात्रा करते है तो उसमें भी आपको लाब मिलेगा इस समय में आपकी लव लाइप में रोमेंटिक माहोल रहेगा लव लाइप के लिए दिन काफी अच्छा है अगर भविश्य की निरने लेना चाहते हो या अपने प्यार का इजहार करना चाहते हो तो समय आपके लिए अनुकुल रहेगा इस समय में आपके pending काम पूरे हो सकते है, काम करने की गती बढ़ सकती है, आपकी लगबग सारी इच्छाय पूरे होने के संकेत मिल रहे है, खरीददारी करने के लिए समय अनुकोल रहेगा, ये समय स्टूडन्स के लिए भी काफी शुप साबित होगा, पढ़ाई में concentrate कर पा जरूरी रहेगा, नोकरी के क्षेत्र में भी आपको प्रशंसा मिलेगी, आपका किया गया काम लोगों को दिखाई देगा, इस समय में आपका मित्रों के बीज उठना बैटना होगा, इस वक्त आप अपनी personality पर ज्यादा ध्यान दोगे, इस समय में आप शोव की नजर आओ आप से लोग आकरशित हो सकते हैं, आपकी बोली में मिठास रहेगी, स्वभाव में गंविरता दिखेगी, समय आपके लिए हर प्रकार से शुब है, जी हाँ ये दिन आपके लिए हर तरह से शुब रहेगा, इस दिन का पूरा लाब उठाए, अटके पड़े काम इस दिन इस दिन को पूरी तरह से एंजोय करने की कोशिश जरूर करें, इस दिन आपका स्वास्त भी अच्छा रहेगा, आप एनरजीटिक रहोगे, स्वास्त और मस्त रहोगे, उत्साह और जोस से भरपूर रहोगे, इस दिन का पूरा लाब जरूर उठाए, इस दिन आपके पूजिशन कुछ इस तरह की होती है, कि आपके राशीपल परिणाम में बदलाव दिख सकता है, इसलिए राशीपल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए, तो ज्यादा अच्छा रहेगा, दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है, तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है, परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है, जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ करती है, हमारे जीवन को प्रभावित करती है, और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती, वह चीजे हमारे चारो तरप एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है, परन्तु हम उसको नहीं देख पाते, इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जी अगर आप कही बाहर से आते हैं और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते हैं तो ये अशुब होता है क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है इससे उन्नती मे बाधा आती है इसलिए आप अपने जूते चपलों को उनकी जगेपर ठीक प्रकार से रखे दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आते हैं कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं कहीं पर भी उतार देते हैं कुछ कुछ लोग तो घर के entry के main door के सामने ही जूतेया चपल directly उतार देते हैं ये तो बहुत ही गलत है, साथ ही कुछ लोग जूते चपल उल्टे रख देते हैं उस पर ध्यान नहीं देते, लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत ज़रुरी होता है और जूते चप्पल हमारी जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते है दोस्तो ध्यान रखे जूते चप्पल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगए पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उनके रखे साप सूत्रा रखे जूते चप्पलों को उनकी जगए पर कुछ इस तरह से रखे को देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीज़े देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के च्छत के उपर जीन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के च्छत के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के च्छत के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी एरिया है वो प इतना पास सकते हैं, उतना नहीं पास सकेंगे, क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी, इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप सुत्रा रखें, क्लीन रखें, साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं, घर के उपर जाने के लिए जो लोगों को पता नहीं है, उनके घर आपको सामान मिलेगा ही, लेकिन जिने पता है, वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगए साप सुत्री रखते हैं, और एक भी चीज वहापर आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं, तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जात है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, झाड़ू, गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको ब ही होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़ी चीड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर म अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडिका जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उर्जा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर क मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्य द्वार को साफ सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्तोत भी खुलने लगेंगे इसी के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तो वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में हैं बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उन्हें भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटेन नहीं कर पाते साफ नहीं रख उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथी दोस्तों कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर निगेटिविटी दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवर में उसी तरह की घटनाए गटिव होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करे धन्यवाद